फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आज मैं बनाने वाली हूँ एक बहुत टेस्टी और बहुत healthy recipe, और आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और मैं अभी देखिए, ये मैंने चावल भिगा के रख लिया है, ये हमने तुअर का दाल लिया है, ये मूंग का दाल लिया है। एक कप हमने तुअर का दाल लिया है इस मेजरमेंट से एक कप, और एक कप के लगभग हमने ये हरा मूंग का खड़ा मूंग लिया है, और ये एक कप से थोड़ा कम हमने मूंग का दाल लिया है, भिगा के रखा है सब। और ये चावल है, 1 से 2 कप के लगभग मैंने चावल लिया है। तो हमने सब सारा भिगा लिया है। अभी हम इसका नाश्ता बनाने वाले हैं, आप ज़रूर देखिएगा। बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी नाश्ता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। हाँ, अब हम एक एक करके सारे सामान को हम मिक्सर में डाल के और पीस लेंगे। देखिए फ्रेंड, एक एक करके हम सारे चीज़ को हम ऐसे मिक्सर में पीस लेंगे। चावल में ज़्यादा हम पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो गिल्ला हो जाएगा। ऐसे सूखा ही हल्का सा पानी का ऐसा छींटा डाल के इसको पीसेंगे। देखिए अभी हमने
ये रेडी वो है
अरहर के दाल को पीस के ले लिया है।
अगर आपको जो आप बना रहे हो तो 3 पे करने का, अगर एकदम बारीक से एकदम कच्चे से करना है तो 1 पे और 4 पे करना है मतलब बहुत।
अभी हमने हरे मूंग को पीस के ले लिया है,
इंडियन indian
इसमें डालते हैं। अभी
और आपका
हमने ये मूंग का दाल रखा था, वो भी पीस के ले लिया है।
इसमें लाइट भी दी है।
वीडियो को लाइक और Subscribe और शेयर ज़रूर करिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिएगा ताकि मेरा नया वीडियो आप तक पहुंच सके। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको पूरे दाल को जो पीसा हुआ था सारा मिक्स कर लिया है। अभी इसमें हम और सब सामान मिलाते हैं।
हाँ, अच्छा एपिसोड।
इसमें हम काली मिरी डाल देंगे,
अरे अच्छा पिक्चर है, ऑलरेडी अच्छा पिक्चर है।
इसमें लहसुन अदरक और मिर्ची का पेस्ट है वो डालेंगे। इसमें नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। 2 चम्मच जीरा डालेंगे, 1 चम्मच हल्दी डालेंगे, 1 चम्मच गरम मसाला डालेंगे और ढेर सारा हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे। धनिया पत्ती डालेंगे और टेस्टी टेस्टी लगेगा। फ्रेंड्स, बहुत विटामिन्स की और प्रोटीन की रेसिपी है, आप बनाइएगा ज़रूर। और चैनल पे कमेंट ज़रूर करना कैसा बना है। बहुत ये चाट मसाला मैं भूल गई थी, अभी डाल दे रही हूँ। बहुत healthy recipe है फ्रेंड, बना के ज़रूर खाइएगा। इसमें सारे विटामिन्स के ही सामान डाले गए हैं। अभी चलते हैं हम कढ़ाई की तरफ चलते हैं, इसको बनाते हैं। देखिए सब मिक्स करके तैयार हो गया है। अब बच्चे लोग के टिफ़िन में और मॉर्निंग के नाश्ता में सब शाम को कभी भी आप इसको बना के खा सकते हैं। चलिए अब इसको हम बनाते हैं। देखिए अभी ये कढ़ाई में हमने तेल रखा हुआ है। अब इसको हम ऐसे करके डालेंगे। हमने सारे बड़ी को भजिया को हम कढ़ाई में पूरा डाल दिए हैं। अब इसको हम स्लो आंच पे थोड़ा पकाएंगे। बहुत टेस्टी बनके तैयार होगा फ्रेंड। देखिए अब ये बनके रेडी हो गया है, क्रंची क्रंची नाश्ता। अब इसको हम प्लेट में निकालेंगे। देखिए मेरा ये नाश्ता बनके रेडी हो गया है। अभी हम इसको खाने के लिए सर्व करेंगे। आप भी बनाइएगा और खाइएगा। देखिए इसमें हमने धनिया का पत्ता डाला है, कितना अच्छा ग्रीन ग्रीन लग रहा है। देखिए कितना अच्छा बन के रेडी हो गया है। देखिए ये बहुत क्रंची है ये और टेस्टी भी रहेगा। आप बना के खाएंगे तो आपको खुद ही पता चलेगा। देखिए आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा बना है। और मेरे बेल आइकन के बटन को दबा देना ताकि मेरा वीडियो आप तक पहुंच सके। Thank you.